Hello everyone, स्वागत है आप सभी प्यारे व्यूवर्स का एक बार फिर से Nursing Education के इस ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पे। प्यारे साथियों, आज के सेशन में बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं जो कहीं ना कहीं आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े हेल्पफुल यहाँ पे रहने वाले हैं। दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए आज की क्लास को कैरी ऑन करने वाले हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि चैनल पे आप फर्स्ट बार यदि विजिट कर रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी के निशान को ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आने वाले अपकमिंग हर एक इंपॉर्टेंट क्लास का नोटिफिकेशन आप तक समय से आए। क्लियर चीज़ है। तो दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और जो प्रीवियस थर्टीन सेशन अपने ऑलरेडी डिस्कस करवा लिए हैं तो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो जाएं चैनल पे विजिट करके या फिर टेलीग्राम पे लिंक डाल रखा है, वहां से भी आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि इतनी टोटल क्लासेज आ गई हैं, आप सभी लोग जरूर अटेंड करें। तो आज के सेशन का फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है, बिना टाइम वेस्ट किए दोस्तों क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे फ्लूइड कैलकुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन है दोस्तों, ये फाइव स्टार क्वेश्चन रहने वाला है। हर एक एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन आपका फ्लूइड कैलकुलेशन से रिलेटेड जरूर आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है आज के सेशन का, a patient is receive three hundred three thousand M L of zero point nine percentage of NaCl IV in 24 hours. The intravenous set delivers 15 drops per minute. दोस्तों पेशेंट रिसीव कर रहा है थ्री थाउजेंड एम एल आपका फ्लूइड रिसीव कर रहा है और ज़ीरो पॉइंट नाइन परसेंटेज जो आपका सोडियम क्लोराइड है, that means यहाँ पे एन एस चल रहा है पेशेंट के अंदर आईवी रूट से और 24 आवर्स यहाँ पे टाइम दे रखा है। इंट्रावेनस सेट डिलीवर बता रखा है कि पंद्रह ड्रॉप्स पर मिनट आपको पेशेंट को देना है, ठीक है। तो यहाँ पे बता रखा है कि the nurse should regulate the flow rate of the flow rate that so patient receive how many drops पर ड्रॉप्स ऑफ पर मिनट। पेशेंट कितनी ड्रॉप्स पर मिनट रिसीव कर रहा है वो यहाँ पे बताना है आपको। तो पहले सबसे पहले फॉर्मूला की बात कर लेते हैं, क्या फॉर्मूला आपके लिए यहाँ पे रहने वाला है। तो total volume of fluid, total volume of volume of fluid fluid in minutes, दोस्तों मिनट्स के अंदर आपको फ्लूइड वॉल्यूम दे रखा है, सॉरी एम एल के अंदर दे रखा है, एम एल के अंदर। और वहीं बात करें upon total total time total time of infusion infusion दोस्तों इन्फ्यूजन का आपका टाइम है वो यहाँ पे मेंशन कर रखा है और ये आपका जो इन्फ्यूजन टाइम है किसके अंदर है, मिनट्स के अंदर आपको दे रखा होगा। क्लियर चीज है। और इनटू अपॉन इनटू आपको कितना करना है, जो ड्रॉप्स फैक्टर है वो आपको यहाँ पे इनटू करना है। तो ड्रॉप्स फैक्टर, ड्रॉप फैक्टर जितने ड्रॉप फैक्टर है वो वहाँ पे आपको मल्टीप्लाई करना है।
तो यहाँ पे दोस्तों फॉर्मूले के हिसाब से इस क्वेश्चन को करते हैं। तो सबसे पहले बात करें तो कितना आपको यहाँ पे दे रखा है आप देख सकते हैं। आ, बात करें दोस्तों तो टोटल वॉल्यूम कितना दे रखा है, थ्री थाउजेंड दे रखा है, तीन लीटर दे रखा है। उसके बाद में अपॉन टोटल जो टाइम दे रखा है इन्फ्यूजन का कितना दे रखा है, ट्वेंटी फोर आवर्स दे रखा है। तो आपको मिनट्स के अंदर आ, इसको करना है, डिवाइड मिनट्स के अंदर करना है तो फिर आपको सिक्सटी से मल्टीप्लाई करना होगा। इनटू ड्रॉप्स फैक्टर यहाँ पे देख सकते हैं आप कितना दे रखा है, फिफ्टीन दे रखा है। तो इस ये फॉर्मूले से आपको इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो अब आपको क्या करना है, इसको आप मल्टीप्लाई करें, उसको मल्टीप्लाई करें। तो मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं कि इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका कितना यहाँ पे आने वाला है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो थ्री थ्री आपका रहने वाला है। यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो four five zero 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 आने वाला है। और यहाँ पे बात करें तो ट्वेंटी फोर को यहाँ पे सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, इंटू करेंगे तो आपका यहाँ पे आंसर आने वाला है शब्दा सौ चालीस। ठीक है, अब इसको अपन कट करेंगे तो कितना आपका आंसर आएगा, यहाँ पे थर्टी वन ड्रॉप्स पर मिनट आपका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है, थर्टी वन ड्रॉप्स पर मिनट। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के हिसाब से राइट आंसर की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर रहने वाला है। दोस्तों इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको यदि पूछे जाते हैं तो आपको बिल्कुल एग्जाम्स के अंदर बेझिझक राइट आंसर जरूर करना है। क्लियर चीज है। तो बड़ा शानदार ये क्वेश्चन है, इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जाम्स के अंदर जरूर देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं दोस्तों। बड़ा शानदार क्वेश्चन है, एक और आपका फ्लूइड कैलकुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन से रहने वाला है। तो लास्ट मैंने आपके क्वेश्चंस में आपको फॉर्मूला बता दिया था, टोटल जो आपका टोटल यहाँ पे कितना फ्लूइड दे रखा है वो आपको टोटल फ्लूइड बटे volume, that means total volume यहाँ पे मेंशन करना है। और उसके बाद में जो आपका टोटल टाइम है वो यहाँ पे मेंशन करना है मिनट्स के अंदर, ठीक है, मिनट्स के अंदर। और यहीं बात करें तो यहाँ पे आपका जो वॉल्यूम है किसके अंदर आपको दे रखा है, एमएल के अंदर, और ड्रॉप फैक्टर कितना दे रखा है वो यहाँ पे लिखना है। क्लियर चीज़ है। तो यहाँ पे अपन इस फॉर्मूले में लगाते हैं तो आपका doctor advise dextrose five percentage in water hundred one thousand M L to in to be infused over eight hours के अंदर आपको देना है। और IV tubing delivers fifteen drops per minutes, दोस्तों फिफ्टीन ड्रॉप्स यहाँ पे दे रखा है। The nurse in charge should in run the IV infusion rate. दोस्तों यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि नर्स कितनी इन्फ्यूजन आपकी फ्लो रेट एडमिनिस्टर करेगी पेशेंट के अंदर। एक हज़ार आपके एम एल फ्लूइड दे रखा है, एक हज़ार एम एल, और वहीं बात करें तो एट आवर्स के अंदर आपको देना है, तो एट आवर्स को आपको मिनट्स के अंदर डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है सिक्सटी से इंटू बात करें तो यहाँ पे फिफ्टीन ड्रॉप्स पर, पर दे रखा है। तो इसको अपन करेंगे तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे, इसका करेंगे तो कितना आपका आंसर आने वाला है, तो आप यहाँ पर करके देखें दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ कि कितना आएगा इसका आंसर। तो इसको इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह हज़ार। अपॉन बात करें तो आठ से सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आपका फोर एट जीरो। क्लियर चीज़ है। और इसका राइट आंसर की बात करें तो इसको जीरो से जीरो कट कर लें और इसका इसमें भाग दे देंगे तो आपका यहाँ पे आंसर जाने वाला है thirty one point two five, thirty one point two five. तो ऑन एंड एवरेज यदि देखा जाए तो यहाँ पे किसके आसपास में जा रहा है, थर्टी वन के आसपास की वैल्यू ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, यहाँ पे थर्टी टू दे रखा है। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला। दोस्तों मैंने ये आपको फॉर्मूला बताया, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन जरूर एग्जाम्स के अंदर पूछा जाएगा आपका फ्लूइड कैलकुलेशन से रिलेटेड। तो total volume of fluid in per M L and the total time of infusion in minute into drop factor, आपको ये फॉर्मूला लगा क्वेश्चंस आपको करना होगा। नेक्स्ट वन क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। बड़े शानदार दोस्तों क्वेश्चंस है आज के सेशन का, ये नेक्स्ट क्वेश्चन रहने वाला है। क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें, देन आंसर पुट अप करें। What is the most common, what is the most common client position used for administered a cleansing enema. दोस्तों एनिमा के लिए कौन सी मोस्ट कॉमन पोजीशन आप यूज करने वाले हैं? बड़ा शानदार दोस्तों क्वेश्चन है। मोस्ट कॉमन पोजीशन पूछा गया है किसके अंदर, एनिमा के दौरान। एनिमा दे रहे हैं पेशेंट को तो मोस्ट कॉमन पोजीशन कौन सी यूज करने वाले हैं? लिथोटॉमी पोजीशन या फिर सुपाइन पोजीशन या फिर प्रॉन पोजीशन या फिर सिम्स लेटरल पोजीशन। दोस्तों क्या राइट आंसर रहने वाला है? आप सभी को पता है कि एनिमा के अंदर most common Sims lateral position use करते हैं। Sims left lateral, Sims left lateral position आपको यूज करनी है। यदि सिम्स लेफ्ट लेटरल पोजीशन नहीं ऑप्शन में तो आपका वहां पे भी हो सकता है कि left lateral, left lateral position आपको देनी होती है। क्लियर चीज है ये। तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। आप ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। बड़ा शानदार दोस्तों क्वेश्चन है, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें देन आंसर पुट अप करें। Recording of vital sign of patient by nursing professional is required. दोस्तों यहाँ पे वाइटल साइन असेस कर रहे हैं पेशेंट के, रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो प्रोफेशनल, प्रोफेशनल रिक्वायर्ड क्या यहाँ पे रहने वाली है, नर्स की पूछी गई है, nursing professional is required to keep the patient happy. Patient को हैप्पी हैप्पी रखने के लिए क्या वाइटल साइन लेते हैं? बिल्कुल नहीं। टू नेक्स्ट वन आपका ऑप्शन वाला है to fill the medical records. Medical records को फिल करने के लिए ही वाइटल साइन नहीं लेते हैं, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट है। To have the data for research, research के लिए डाटा के लिए नहीं करते हैं। ये इसका पर्पज होता है कि to monitor progress and the detect any adverse event. दोस्तों कोई एडवर्स इवेंट या फिर प्रोग्रेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है पेशेंट का हेल्थ स्टेटस का, उसको चेक करने के लिए आपका वाइटल साइन लिया जाता है। पेशेंट के अंदर जो आपका हेल्थ स्टेटस है उसको चेक करने के लिए, या फिर यहाँ पे कोई एडवर्स इफेक्ट है पेशेंट के अंदर या फिर नहीं, तो एडवर्स इफेक्ट और हेल्थ स्टेटस को चेक करने के लिए पेशेंट के अंदर यहाँ पे क्या किया जाता है, वाइटल साइन लिए जाते हैं, ना कि पेशेंट को हैप्पी करने के लिए, ना कि पेशेंट के डाटा रिकॉर्ड फिल करने के लिए या फिर रिसर्च के लिए। ऐसा स्टेटमेंट सारे रॉन्ग है। ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। बड़ा शानदार दोस्तों क्वेश्चन, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें आप सभी लोग, उसके बाद में आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर आप जरूर दें। क्लियर चीज है, तो इस क्वेश्चन को अपन रीड करते हैं। The basic techniques of which of these are used to determine vital sign. दोस्तों क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सी बेसिक टेक्निक यूज करेंगे पेशेंट के लिए, वाइटल साइन के लिए पूछा गया है। पेशेंट का वाइटल साइन ले रहे हैं, वाइटल साइन लेते टाइम आपको कौन सी बेसिक जो बेसिक टेक्निक है वो यूज करनी होती है। बेसिक टेक्निक टेक्निक पूछा गया है दोस्तों। टेक्निक की बात करें तो पेशेंट के अंदर आपको क्या क्या करना है, सबसे पहले बात करें तो इंस्पेक्शन करते हैं, इंस्पेक्शन करते हैं और इंस्पेक्शन के बाद में बात करें तो आपको क्या करना है, पाल्पेशन करना है, पाल्पेशन करना है और उसके बाद में बात करें तो अस्कल्टेशन करना है और एक आपका जो और कंपोनेंट होता है वो क्या रहने वाला है, परकशन, परकशन, परकशन। ये सारा प्रोसेस किया जाता है पेशेंट के अंदर। बेसिक टेक्निक है वाइटल साइन चेक करने की। क्लियर चीज़ है। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो इंस्पेक्शन दे रखा है, पाल्पेशन दे रखा है, अस्कल्टेशन दे रखा है, बिल्कुल सही है। इंस्पेक्शन दे रखा है, ब्लड ब्लड वर्क और एक्सरे ये नहीं है वाइटल साइन का। रिदम रेट, रेट भी हो सकती है और ओपन कम्युनिकेशन ये भी नहीं है और साइकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल नर्सिंग स्किल ये भी नहीं है। तो राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर आपका ए, ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। क्लियर चीज़ है। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें देन आंसर पुट अप करें। तो वाइटल साइन चेक करने के लिए सबसे पहले इंस्पेक्शन और पाल्पेशन और अस्कल्टेशन ये बेसिक टेक्निक यूज की जाती है ड्यूरिंग वाइटल साइन। क्लियर चीज है। नेक्स्ट वन क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन बड़ा शानदार दोस्तों आप सभी के लिए रहने वाला है। क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें देन आंसर पुट अप करें। हेमलिश मैन्यूवर दोस्तों, Heimlich manoeuvre technique is used to dislodged foreign body from. दोस्तों जो हेमलिश मैन्यूवर है, पेशेंट के अंदर हेमलिश मैन्यूवर हो गया है, उस कंडीशन को आप किस dislodge dislodged foreign body from, कहाँ से फॉरेन बॉडी है और उसको डिसलॉज करने के लिए हेमलिश मैन्यूवर यूज किया जाता है। क्लियर चीज है। सबसे पहले बात करें तो हेमलिश मैन्यूवर जो आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है, कोई फॉरेन बॉडी चली गई है, उसको आ, आपको फॉरेन बॉडी को निकालने के लिए हेमलिश मैन्यूवर किया जाता है। तो ऑप्शन की बात करें आपका ट्रेकिया, नोजिया, ईयर या फिर स्टोमक। स्टोमक के लिए नहीं है, ईयर के लिए भी नहीं है, नोज के लिए नहीं है। आपका ट्रेकिया के अंदर कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन है उसको क्लियर करने के लिए हेमलिश मैन्यूवर यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। जो अपर आपका एयरवे है उसके अंदर कोई ऑब्स्ट्रक्शन देखने को मिल रहा है अपर एयरवे के अंदर, तो उसमें आपको हेमलिश मैन्यूवर करवाना होगा पेशेंट को। क्लियर चीज है। नेक्स्ट वन क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं।
बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें then answer put up करें। क्लियर चीज है। क्वेश्चन आज का नेक्स्ट रहने वाला है sign of increase intracranial pressure. दोस्तों इंक्रीज हो रहा है क्या, इंट्राक्रेनियल जो आपका आईसीपी है वो यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, तो क्या साइन आपको देखने को मिलेगी पेशेंट के अंदर। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें then answer put up करें। ऑप्शन की बात करें तो weak rapid pulse, normal BP या फीवर और लेथार्जी देखने को मिलेगा इंक्रीज आईसीपी के अंदर, या फिर rapid weak pulse, fall in BP, low temperature and slow आपका बाउंडिंग पल्स और राइजिंग बीपी और हाई टेम्परेचर, या फिर slow bounding pulse, fall in BP और लो टेम्परेचर। दोस्तों लो टेम्परेचर नहीं होता है, हाई टेम्परेचर होता है देखने को मिलता है, और फॉल भी नहीं होती। ब्लड प्रेशर की बात करें तो राइजिंग देखने को मिल रहा है और स्लो बाउंडिंग पल्स देखने को मिलती है। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे सी राइट आंसर जाने वाला है। ये सारे सिम्टम आपको किसके देखने को मिलेंगे, इंट्राक्रेनियल प्रेशर के इंक्रीज होने के सिम्टम है। स्लो आपकी क्या है, respiration rate that slow sorry bounding pulse देखने को मिल रही है, स्लो बाउंडिंग पल्स, और बीपी हो रही है आपकी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, और वही बात करें तो टेम्परेचर भी बढ़ रहा है पेशेंट के अंदर, सॉरी यहाँ पे टेम्परेचर भी बढ़ रहा है। उस कंडीशन को सिम्टम जो भी है वो इंक्रीज आईसीपी को दर्शाते हैं। क्लियर चीज़ है। और भी आपको कोई डाउट है तो आप जरूर बताएं कमेंट बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट भी क्वेश्चन बड़ा शानदार है दोस्तों, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें then answer put up करें आप सभी लोग। क्लियर चीज है, क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें, आप सभी को क्वेश्चन अच्छे से विजिबल हो रहा होगा। दोस्तों आप सभी से एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे आप दोस्तों यदि फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सब्सक्राइब करके बेल घंटी आ रही पास में उसको ऑल पे प्रेस कर लें ताकि आने वाले जो भी अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन होंगे उन नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। ये क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। Next question, Cushing triad refers to a set of sign that are the indicative of. दोस्तों कुशिंग ट्रायड किसमें यूज किया जाता है? सबसे पहले बात करें तो कुशिंग ट्रायड में तीन सिम्टम देखने को मिलते हैं, वो कौन से यहाँ पे रहने वाले हैं। कुशिंग ट्रायड के अंदर थ्री ट्रायड सिम्टम्स है वो, तो आप वो कौन से ट्रायड सिम्टम रहने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। क्लियर चीज है। फर्स्ट वन बात करें यहाँ पे तो इंक्रीज क्या हो रहा है, बीपी, पेशेंट के अंदर बीपी ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो रहा है with wide with with wide pulse rate, with wide pulse rate, pulse rate wide देखने को मिल रही है और बीपी आपका इंक्रीज हो रहा है। उसके बाद में बात करें तो क्या कंडीशंस आपको देखने को मिलती है। सेकंड वन आपका ब्रेडिकार्डिया पेशेंट के अंदर देखने को मिल रहा है, ब्रेडिकार्डिया, ब्रेडिकार्डिया देखने को मिल रहा है। और थर्ड वन जो आपका ट्राइड सिम्टम है वो क्या पे रहने वाला है, abnormal irregular respiration, abnormal Abnormal irregular irregular respiration patient के अंदर देखने को मिलेगा, एबनॉर्मल रेस्पिरेशन देखने को मिलेगा, एबनॉर्मल इर्रेगुलर। दैट मीन्स यहाँ पे ब्रेडिकार्डिया और एबनॉर्मल इर्रेगुलर रेस्पिरेशन और ब्लड प्रेशर कहीं ना कहीं हाई विथ वाइड आपका जो पल्स प्रेशर है, सॉरी पल्स जो वाइल्ड पल्स प्रेशर है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे बात करें तो ये ट्राइड सिम्टम हो गया। तो ये ट्राइड सिम्टम किसको दर्शाता है, यहाँ पे पूछा गया है कि set of sign that are indicative of increase intra abdominal pressure. दोस्तों इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर के लिए नहीं होते हैं triad of symptom, increase intra thoracic pressure के लिए भी नहीं होता है, इंक्रीज इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर के लिए भी नहीं होता है, इंक्रीज यहाँ पे इंट्राक्रेनियल प्रेशर के लिए यहाँ पे दर्शाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। लास्ट क्वेश्चन में ही डिस्कस किया था कि ट्राइड सिम्टम किसके लिए करते हैं, आपको कहाँ किसमें देखने को मिलता है, इंक्रीज आईसीपी हाइड्रोसिफिलस के पेशेंट के अंदर देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। बड़ा शानदार दोस्तों क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें देन आंसर पुट अप करें। Which of the following nursing intervention can be can be used to prevent intra increase intracranial pressure. ICP दोस्तों इंक्रीज हो रही है, उसको आपको प्रिवेंट करना है। तो क्या यहाँ पे अन सॉरी पेशेंट किसका है, पेशेंट इन अन अनकॉन्शियस चाइल्ड। दोस्तों अनकॉन्शियस आपका चाइल्ड है, उसके अंदर इंट्राक्रेनियल क्या हो रहा है, प्रेशर हो रहा है, बढ़ रहा है, उसको प्रिवेंट करना है। तो क्या आप मेजर्स यहाँ पे यूज करेंगे, क्या यहाँ पे देखने को मिलेगा, क्या यहाँ पे इंडिकेशन रहेगा पेशेंट के लिए, क्या इंटरवेंशन आप करने वाले हैं। ऑप्शन की बात करते हैं, ऑप्शन को रीड करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन रहने वाला है आपका avoid activities that cause pain और the crying. Option number B lower the head Trendelenburg position देंगे। और ऑप्शन नंबर सी की बात करें तो environment provide environmental stimulation. Option number D की बात करें तो turn head side to side every hours. दोस्तों बात करें यहाँ पे साइड टू साइड हेड नहीं करेंगे, ट्रेंडलबर्ग पोजीशन भी नहीं, नहीं देंगे और जो एनवायरमेंटल स्टिमुलेशन भी नहीं देंगे। पोजीशन पेशेंट के अंदर कौन सी देते हैं आप सभी को पता है, हेड एंड एलिवेट को 30 डिग्री पे एलिवेट करते हैं, 30 से लेके 40 डिग्री पे हेड को एलिवेट किया जाता है पेशेंट को, हेड एंड एल एलिवेट किया जाता है। हेड को क्या किया जाता है, एलिवेट किया जाता है 30 डिग्री पे। क्लियर चीज़ है, एलिवेशन ऑफ हेड 30 डिग्री। एक आंसर यदि चूज करना है तो 30 डिग्री यहाँ पे राइट आंसर जाने वाला है। और बात करें तो यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है कि अवॉइड करना आपको ऐसी एक्टिविटी जो पेशेंट के लिए पेन और क्राइंग क्राइंग की कंडीशन हो रही है, उसको आपको एक्टिविटीज को अवॉइड करना है। ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे राइट आंसर जाने वाला। बाकी सभी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत रहने वाले हैं अनकॉन्शियस पेशेंट के प्रति।
नेक्स्ट वन क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं दोस्तों, बड़ा शानदार ये क्वेश्चंस था। नेक्स्ट वन क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। आज के सेशन का नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है। क्वेश्चन को आप सभी लोग अच्छे से रीड करें, देन आंसर पुट अप करें। क्लियर चीज है, क्वेश्चन बड़ा शानदार है दोस्तों। A priority care given to a patient with an extensive burn. दोस्तों एक्सटेंसिव बर्न है उस पेशेंट के लिए प्रायोरिटी यहाँ पे पूछा गया है, प्रायोरिटी क्या रहने वाली है। बहुत शानदार दोस्तों, प्रायोरिटी मैनेजमेंट पूछा गया है। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें, देन आंसर पुट अप करें। एक्सटेंसिव बर्न का पेशेंट है और क्या प्रायोरिटी केयर रहेगी पेशेंट के प्रति आपकी। क्लियर चीज है, बड़ा शानदार दोस्तों क्वेश्चन है। ऑप्शन की बात करें तो बॉडी इमेज या फिर लेवल ऑफ पेन या फिर फ्लूइड स्टेटस या फिर रिस्क ऑफ इन्फेक्शन। तो आप सभी को पता है कि बर्न के पेशेंट के अंदर सबसे पहली प्रायोरिटी क्या होती है, फ्लूइड एडमिनिस्टर करना। फ्लूइड में भी बर्न के पेशेंट में कौन सा फ्लूइड देते हैं आप सभी को पता है, फ्लूइड ऑफ चॉइस पूछा जाता है, तो आरएल वहाँ पे राइट आंसर जाना वाला है। तो फ्लूइड के स्टेटस को चेक करना आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी रहने वाली है पेशेंट के अंदर। किसका पेशेंट है, एक्सटेंसिव बर्न का पेशेंट है उसके अंदर। और आरएल एडमिनिस्टर किया जाता है यदि इमरजेंसी के अंदर पेशेंट आता है, बर्न का पेशेंट, उस कंडीशन में। नेक्स्ट वन क्वेश्चंस की ओर मूव करते हैं। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है आज का ये नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है। Which one of the following is the emergency management of the burn injury in 24 hours। दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि 24 आवर्स के अंदर अंदर आपको क्या मैनेजमेंट करना है। इमरजेंसी पेशेंट, इमरजेंसी डिपार्टमेंट में आया है बर्न का पेशेंट, तो आपको with in with in first twenty hours पूरा पूछा गया है। विद इन 24 आवर्स के अंदर आपको क्या पेशेंट के अंदर मैनेजमेंट करना होगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले पेशेंट को फ्लूइड देना है, जितना ज़्यादा हो सके फ्लूइड आपको करना है। तो फ्लूइड रिसक्सिटेशन आपको पेशेंट के अंदर करना होगा। क्लियर चीज है, fluid resuscitation with in 24 hours के अंदर, स्टार्टिंग जो 24 आवर्स है उसके अंदर आपको फ्लूइड देना है पेशेंट को। तो यहाँ पे ड्रेसिंग नहीं होता है, फ्लूइड रिसक्सिटेशन पेशेंट के अंदर रहने वाला है। बात करें प्लास्टिक सर्जरी भी नहीं होती है फर्स्ट 24 आवर्स के अंदर, और एंटीबायोटिक थेरेपी भी फर्स्ट 24 आवर्स नहीं होती है। तो आपको पेशेंट को फ्लूइड देना है। फ्लूइड में भी कौन सी फ्लूइड ऑफ चॉइस आपकी रहने वाली है, आरएल रहने वाली है। रिंगर लैक्टेट पेशेंट को एडमिनिस्ट्रेट करना है फर्स्ट 24 आवर्स के अंदर। एक और दोस्तों शानदार क्वेश्चन है आज के सेशन का, ये लास्ट क्वेश्चन से रहने वाला है। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन को अच्छे से रीड करें, देन आंसर पुट अप करें। The fluid replacement for the burn patient can be evaluated after 48 hours. दोस्तों बड़ा शानदार क्वेश्चन है। फर्स्ट मैंने आपको लास्ट जो क्वेश्चन था उसमें with in 24 hours, first 24 hours का पूछा गया था, और यहाँ पे पूछा गया है फर्स्ट 24 आवर्स के अंदर फ्लूइड आपको रिसक्सिटेशन करना है, पेशेंट के अंदर फ्लूइड एडमिनिस्टर करना है। और यहाँ पे पूछा गया है कि आफ्टर 24 आवर्स, आफ्टर 24 आवर्स क्या करने वाले हैं आप पेशेंट के अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो फर्स्ट ऑप्शन वेट रहने वाला है, second option urine specific gravity और उसके बाद में यूरिन आउटपुट, उसके बाद में पेरिफेरल परफ्यूजन। बड़ा दोस्तों शानदार शानदार क्वेश्चन है कि the fluid replacement of burn patient can be evaluate करना है पेशेंट के अंदर कि आप अड़तालीस आवर्स के बाद में क्या चेक करोगे आपके पेशेंट के अंदर फ्लूइड इवैल्यूएशन करने के लिए, फ्लूइड को रिप्लेसमेंट करने के बाद में अड़तालीस घंटे के बाद में पूछा गया है। वेट चेक करेंगे या फिर पेशेंट के अंदर यूरिन स्पेसिफिक ग्रेविटी देखेंगे या फिर यूरिन आउटपुट देखेंगे या फिर पेरिफेरल परफ्यूजन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपको स्ट्रिक्टली पेशेंट के 48 आवर्स के बाद में यूरिन आउटपुट चेक करना है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे राइट आंसर रहने वाला है। बड़ा दोस्तों शानदार क्वेश्चन है, इसको फाइव स्टार क्वेश्चन लगा लें, ये आपको एग्जाम्स के अंदर रिपीटेडली जरूर देखने को मिलेगा। I hope आज की क्लास आप सभी के लिए बड़ी हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स के अंदर हमें ज़रूर बताएं। और भी आपको कोई डाउट है, कोई क्वारीज है, कोई टॉपिक्स पढ़ना है तो आप ओपनली हमारे को कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट और इन्फॉर्मेटिव धमाकेदार क्लास के साथ में। तब तक आप सब लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। Thank you so much.